मेरे हमारी बरादरी इधर हमारे कस्बे गांव में पंद्रह सौ घर है। हमारा खानदान देखे तो ये कस्बा गांव तेरह सौ साल आगे बस्तल है।
अच्छा।
उसी टाइम से हमारा खानदान इधर ही चले आए हैं। तो वैसे रामापीर का मंदिर चार सौ सैंतीस साल पुराना है, सामने डेटा लिखी।
ये आप देख सकते हैं कि ये है पाकिस्तान का हिंदू मंदिर और इसमें जो है बहुत सारे देवी देवताओं का मंदिर है। मैं आपको पूरी वीडियो वीडियो आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो है पीर बाबा का मंदिर है और इसमें शंकर भगवान का, कृष्ण भगवान का मंदिर दिखाया गया है। मैं आपको इसके अंदर लेके चलूंगा। यहाँ पे जो है बहुत सारे सोलर लाइट भी लगे हुए हैं और ये जो है एकांत जगह पे बना हुआ है। यहाँ पे ज्यादातर मुस्लिम लोग नहीं आ पाते हैं। और इसके आगे बोर्ड में देखिए उर्दू भाषा में लिखा हुआ है, जो भी लिखा हुआ है। और इसके अंदर जो है आप चलेंगे तो आपको बहुत बड़ा घंटी मिलेगा बजाने के लिए। पहले मैं आपको घंटी बजा देता हूँ और उसके बाद आगे चलते हैं, आपको दिखाऊंगा अंदर कि ये देखिए ये कौन कौन से बाबा का मंदिर है, ये समझ में नहीं आ रहा है। लेकिन इसके पीछे जो है दुर्गा लक्ष्मी जी का मंदिर था, ये जो है हनुमान जी का मंदिर है पाकिस्तान के अंदर में। आप लोग देख सकते हैं कि ये पाकिस्तान का मंदिर, हिंदू मंदिर। पाकिस्तान में हिंदू मंदिर देख दुबई शेख की आंखें फट गई। आपको पूरी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। आपने पहले देखा कि जो है आपको पाकिस्तान में हिंदू मंदिर दिखाया मैंने कि हिंदू मंदिर कैसा होता है, और जो है आपने साफ तौर पे देखा कि कैसे वहां पे शिव मंदिर है, बहुत पुराने पुराने मंदिर है वहां पे। आपने जो मंदिर देखा है ये चार सौ सैंतीस साल पुराना मंदिर है और इसमें जो है कम से कम पंद्रह सौ घर है हिंदू घर, और इसकी कुल आबादी जो है हिंदू की चार हजार जो वहां पे पब्लिक रहती है उस एरिया में। उस एरिया का नाम है काशीपुर और मंदिर का नाम है रामपीर मंदिर। तो आपने साफ तौर पर वीडियो क्लिप में देखा। मैं आपको एक चीज दिखाना भूल गया, पाकिस्तान के अंदर में माता रानी का जो है माता यानी कि दुर्गा माता का मंदिर भी है और ये मंदिर जो है आठ सौ साल पुराना मंदिर है। ये भी वीडियो क्लिप आपको जरूर देखनी चाहिए, सारी चीजें आपको समझ में आएगी। तो पहले आप वीडियो क्लिप देख लीजिए। ये है दोस्तों माता जी का मंदिर। यहाँ पे जो है आपको शंकर भगवान, दुर्गा माता, लक्ष्मी देवी का मंदिर आपको मिल जाएगा पाकिस्तान के अंदर में। ये देख सकते हैं कि इसके अंदर जो है भोले बाबा का शिवलिंग बना हुआ है, यानी कि शंकर भगवान का जो है शिवलिंग बना। देखिए ये उर्दू भाषा में लिखा गया है, सब कुछ उर्दू भाषा में ही लिखा गया है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा कि वाकई में पाकिस्तान का मंदिर है कि नहीं है। ये बहुत पुराना चीज है, इसको बजाने लायक है, ये बजता है और इसमें आपको बहुत सारे देवी देवताओं का मंदिर मिल जाएगा। मैं आपको आगे और भी बहुत कुछ दिखाने वाला हूँ। ये देखिए ये शिवलिंग बना हुआ है और यहाँ पे जो है लोग आते हैं, जल चढ़ाते हैं पाकिस्तान के अंदर में। देखिए पाकिस्तान का सबसे जो है बड़ा मंदिर और हिंदू मंदिर बना हुआ है। इसमें आप देख सकते हैं कि उर्दू भाषा में सब कुछ लिखा हुआ है, शंकर भगवान का पोस्टर भी लगा हुआ है। आप पढ़ के बताइएगा ये क्या लिखा हुआ है। आपने कभी ऐसा मंदिर देखा था जिसमें आपको उर्दू भाषा में लिखा हो? और मैं आपको आगे लेके चलता हूँ।
ये जो है इसमें भी आपको माता जी का मंदिर दिखाऊंगा मैं। दुर्गा माँ का मंदिर बना हुआ है इसके अंदर में और इसमें देख सकते हैं कि ये जो है पूरा शीशा लगा हुआ है, ऊपर बहुत अच्छा डेकोरेशन किया गया है। और यहाँ पे जो है देख सकते हैं कि जो है आपको दुर्गा जी के माता का मंदिर पाकिस्तान के अंदर में बना हुआ है, यानी कि पाकिस्तान में ये सबसे पहले और सबसे पुराना आठ सौ साल पुराना हिंदू मंदिर बना हुआ है पाकिस्तान के अंदर में। यहाँ पे जो है दान पात्र के लिए भी लगाया गया है। और ये देख सकते हैं कि ये पहले से एक दुर्गा जी का मंदिर बनाया गया है, इसके नीचे जो है कुछ अगरबत्ती दिखाया गया है और जो है मतलब इसके पीछे ओम भी लिखा हुआ है, शंकर भगवान का भी पोस्टर दिया गया है वहाँ।
तो आपने देखा कि कैसे जो है यहाँ पे जो है पाकिस्तान के अंदर में दुर्गा माता का मंदिर है। तो आप इस मुद्दे पे क्या कमेंट करना चाहते हैं, प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। लेकिन मैं आपको एक इंफॉर्मेशन और देता हूँ कि दुबई के शेख ने वीजा को लेकर जो है बहुत बड़ी अपडेट दी है, जो आपको जरूर देखनी चाहिए। तो पहले आप वीडियो क्लिप देख लीजिए, सारी इंफॉर्मेशन आपको समझ में आ जाएगी।
और एक बात याद रखो, जो भी विजिट वीजा में है, काम इंशाल्लाह एक साल भी करेगा उसको एक रुपया भी नहीं मिलेगा। ये याद रखो, विजिट वीजा हम लोग का विजिट वीजा है। विजिट वीजा का मतलब है जियारत। जियारत का मतलब क्या है? तुम इधर आया देखने के लिए, नहीं काम करने के लिए। तो आप लोग अगर विजिट वीजा में है और काम किया, तुम लोग का खुद, तुम खुद तुम्हारा जिम्मेदार है। दुबई वाला लोग नहीं, यू ए ई वाला लोग नहीं, तुम लोग खुद। इसलिए हम तुम लोग को हाथ जोड़ता है, जो भी करने का है सोच समझ से करो, और जो भी साइन करने का है पहला पढ़ो, नहीं सकते पड़ेगा दूसरा आदमी के पास जाओ, तेरा भाई के पास जाओ, किसी के पास जाओ, टाइपिंग सेंटर में जाओ, बोलो मैं साइन करूं कि नहीं करूं। तुम लोग ये मुश्किल है, सीधा कुछ में भी साइन करते हैं, समझते हैं वीजा मिलेगा। बाबा इधर खेल नहीं है, तुम लोग यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में है, ये याद रखो। हम लोग के पास कानून कानून है, कानून से चलेगा तेरा मेरे सर आपको ऊपर रखेगा, कानून से नहीं करेगा तुम खुद के ऊपर जिम्मेदार करेगा।
तो आपने देखा कि दुबई के शेख ने कैसे वीजा के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहे हैं कि विजिट वीजा में भूल कर भी मत आइए। बहुत लोग ऐसे होते हैं हमारे इंडिया के अंदर में, ऐसे एजेंट हैं कि जो है आपको विजिट वीजा पर भेजने का काम करती है। लेकिन बार बार आपसे रिक्वेस्ट किया जा रहा है कि कभी भी अगर दुबई का वीजा मिलता है तो पहले आप चेक कीजिए क्या वो विजिट वीजा है कि वर्क वीजा है। अगर विजिट वीजा है तो भाई उस पर नब्बे परसेंट का रिस्क होता है कि कंपनी में जाएंगे कि सप्लायर में जाएंगे, उसमें कोई भरोसा नहीं है, क्योंकि कंपनी इसको स्पॉन्सर नहीं की है, कंपनी इसको वीजा नहीं दी है। वहां पे जो है आप विजिट वीजा बता रहे हैं, विजिट वीजा जो है आप खुद से निकाल सकते हैं, उसमें जो है कंपनी आपका कुछ नहीं कर सकती है। तो मैंने इस वीडियो में आपको सारी इंफॉर्मेशन, सारी जानकारी आपको दे दी है। तो प्लीज अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए वीडियो समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत।